सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP Police Constable की भर्ती के बारे में और यहाँ पे रिजल्ट से और भर्ती प्रक्रिया के कंप्लीट होने के संबंध में आप सभी को जरूरी जानकारी देने वाला हूं। अगर आपने इसका एग्जामिनेशन दिया है तो वीडियो को ध्यान से आप जरूर देख लें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो आप सभी को पता है कि आपकी आंसर की रिलीज होना स्टार्ट हो गई है। 15 सितंबर तक सभी शिफ्ट की जो आंसर की होगी वो रिलीज हो जाएगी। तो अब आपको ये भी पता चल गया होगा कि कितना आपका स्कोर जा रहा है, तो इसके अनुसार आपको लगभग ये क्लियर हो चुका होगा कि आपका सिलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता। मैं आप सभी को देखो एक ही चीज कहूंगा कि हर व्यक्ति अपने अकॉर्डिंग आपको कट ऑफ बताएगा, लेकिन सबसे पहले आपको खुद से पूछना है कि आपका सिलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता। तो ये निर्णय खुद से लें, क्योंकि अगर आपने किसी दूसरे व्यक्ति की बात मानकर उस चीज को फॉलो किया, अगर वो बात गलत निकलती है तो फिर आपको बहुत ज्यादा पछतावा फील होगा। तो बेहतर यही है कि दूसरे की बातों को सुने लेकिन डिसीजन अपने अकॉर्डिंग लें, वो आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगा। दूसरी बात यह है कि जब तक आपका फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आ जाता तब तक ये जो संशय है ना कट ऑफ वाला कि कितनी बढ़ेगी कितनी जाएगी किसकी कितनी रहेगी, ये सारी चीजें आपके दिमाग में चलती रहेंगी हर हाल में। आप कितना भी प्रयास कर लो, कितने भी होशियार बन लो, कुछ भी कर लो, लेकिन स्वाभाविक रूप से जो भी एक कैंडिडेट होता है, सीरियस कैंडिडेट, उसके दिमाग में ये सारी चीजें रहती हैं कि भाई कैसे भी करके इस बार सिलेक्शन हो जाए, कितनी बढ़ेगी, वो सारी चीजें। लेकिन इन सारी चीजों को साइड में रख के आपको एक और चीज के बारे में ध्यान देना है, वो है अगली स्टेज। क्योंकि अगर आप इसी चीज में फंसे रहे और इससे बाहर नहीं निकले तो फिर कोई फायदा नहीं है। आपका एग्जाम भी अगर निकल जाएगा तो फिर भी कोई फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि बिना फिजिकल के आपको नौकरी मिलने वाली नहीं है। क्योंकि आप रुक चुके हैं लेकिन भर्ती बोर्ड नहीं रुका है। भर्ती बोर्ड अपने आगे की जो भी प्रक्रिया है उस पर पूरी तरह से फोकस करके काम कर रहा है। अभी रिसेंटली एक अपडेट आया है जो कि मैं आप सभी को दिखा देता हूं, जिसके बाद शायद आपको समझ में आ जाए कि आपको अभी से अपनी तैयारियों में जुट जाना चाहिए। अगर आगे देखेंगे तो देखो यहाँ पर रिसेंटली क्या है कि ये पुलिस प्रशिक्षण निदेशालय उत्तर प्रदेश के द्वारा है। ये जो चीजें होती थी पहले बहुत डिले देखने के लिए मिलती थी। हमारे टाइम में जब भर्ती हुई थी तो काफी ज्यादा डिले देखने के लिए मिलता था। तो 2020-21 में आप देखेंगे इस तरीके से नहीं होता था। 2018 में देखेंगे तो और भी डिले देखने के लिए मिलता था। लेकिन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे ऊपर आप देखो क्या लिखा हुआ है, सर्वोच्च प्राथमिकता अति आवश्यक। तो यहाँ पे द्वारा फैक्स ईमेल पुलिस प्रशिक्षण निदेशालय उत्तर प्रदेश के द्वारा ये नोटिस है। यहाँ पे दिनांक देखेंगे तो 11 सितंबर 2024 का नोटिस है और किसे भेजा गया है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि समस्त पुलिस आयुक्त उत्तर प्रदेश और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। क्योंकि देखो इस बार क्या है कि साठ हजार दो सौ चौवालीस आरक्षियों की यहाँ पे ट्रेनिंग करवाई जाएगी, तो एक बड़ा चैलेंज रहेगा। इसके लिए क्या है, गवर्नमेंट पहले से ही सभी व्यवस्था करके चल रही है ताकि सभी डिस्ट्रिक्ट में इनकी एक ही बार में ट्रेनिंग करवाई जा सके। क्योंकि अलग अलग जब बैच जाते हैं तो काफी ज्यादा दिक्कत होती है, लोगों को लगता है कि हमारे साथ नाइंसाफी हो रही है। एक ही भर्ती में सेलेक्ट होने के बाद भी जब दो तीन बैच बनते हैं तो कहीं ना कहीं इस तरीके की दिक्कतें आती हैं और इन्हीं दिक्कतों से निपटने के लिए भर्ती बोर्ड पहले से ही अपनी तैयारी में जुट गया है। तो आपको लग रहा है कि Result आने में डिले होगा, फिजिकल बाद में होगा, ये आप ही को लग रहा है, लेकिन भर्ती बोर्ड ऐसा नहीं चाहता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि नई vacancy का भी अनाउंसमेंट हो चुका है और जैसे ये भर्ती कंप्लीट होगी उसके तुरंत बाद न्यू vacancy भी आनी है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लियर जो आपका सब्जेक्ट है वो भी देख सकते हैं कि कृपया अवगत कराना है कि लगभग साठ हजार आरक्षियों की भर्ती निकट भविष्य में होना संभावित है तथा भर्ती में होने के उपरांत शीघ्र ही इन्हें प्रशिक्षण केंद्रों में आधारभूत प्रशिक्षण कराया जाना होगा। उक्त रिक्रूट आरक्षियों के आधारभूत प्रशिक्षण हेतु वह विषयों के प्रशिक्षण के लिए काफी संख्या में आईटीआई की आवश्यकता होगी। इस हेतु मुख्य आरक्षी आरक्षी को आईटीआई कोर्स कराया जाना प्रस्तावित है। पॉइंट नंबर टू पे देखेंगे, निर्देशानुसार अनुरोध है कि मुख्य आरक्षी आरक्षी को आईटीआई कोर्स कराए जाने हेतु प्रत्येक कमिश्नरेट एवं जनपद में उपयुक्त दस मुख्य आरक्षी आरक्षी के नामांकन दिनांक बीस नौ दो हजार चौबीस तक इस निदेशालय को उपलब्ध कराने का कष्ट करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके द्वारा ये भेजा गया है, वो सारी चीजें यहाँ पे आपको दे रखी हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या है कि ये तैयारियां पहले से ही चलाई जा रही है ताकि जैसे ही आपका ये बैच कंप्लीट हो तुरंत बाद आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, इसमें बिल्कुल भी डिले नहीं होगा। तो आप एक चीज समझ लो कि अगर आपको लगता है, मैं नहीं कह रहा कि किसी की भी आप कट ऑफ मानो, खुद की कट ऑफ मानो कि अगर आपको लग रहा है कि आप इस कट ऑफ में आ सकते हैं तो आप सिर्फ एक काम स्टार्ट करो, वो है आपका फिजिकल। अगर आप इसमें डिले करते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ अपने साथ ही नाइंसाफी करेंगे और इस चीज का पछतावा फिर आपको जिंदगी भर रह सकता है, क्योंकि यहाँ पे पूरे के पूरे साठ हजार दो सौ चौवालीस पद हैं और पूरे की पूरे सिविल पुलिस में। तो एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी आप सभी के सामने खड़ी है। अब आपको ग्रैब करनी है या इसे छोड़ देना है या आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि अगर आप अभी से फिजिकल की तैयारी शुरू करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपका किसी भी प्रकार से कोई भी लॉस होगा। लेकिन अगर आप फिजिकल की तैयारी नहीं करते हैं और एट ए टाइम आप तैयारी शुरू करते हैं और फिजिकल में डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आप क्या खो देंगे। तो जरूरी है कि आप इस चीज को सीरियस लें, क्योंकि ये जो कट ऑफ का सिस्टम है, जब तक आपका Result जारी होगा वो लगातार आपको इसी तरीके की वीडियोस वगैरह और आपके दिमाग में भी यही चीजें चलती रहेंगी कि भाई कितनी कट ऑफ जाएगी, मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। यूट्यूब पे कभी भी वीडियोस की कमी नहीं आएगी, रोज नई वीडियोस आपको देखने के लिए मिलती रहेंगी। लेकिन आप इसमें अपना समय और अपने एफर्ट ही वेस्ट करेंगे, इसके अलावा आपको और कुछ भी यहाँ से हासिल नहीं होगा। तो जरूरी है आप इस चीज को समझें और अपने फिजिकल की तैयारी में जुट जाएं, ताकि आपका जो वर्दी का सपना है और आपके माँ बाप जो आपसे उम्मीद लगा के बैठे हैं उनके सपने भी पूरे हो पाएं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना, ताकि भर्ती से जुड़ी हर एक जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।